कॉंग्रेस के युवा नेता हार्थिक पटेल ने दैवरिया में पचनावी जन्सावा को सम्भोधित किया और इस दोरान प्रधानमंती निरेंदर मोधी पर जम कर निशाना साधा उन्होंने कहा कि देश के किसानों और नोजवानों ने जिस निरेंदर मोधी को मा गंगा का बेटा समझा वह अडानी अमबानी के लिए काम करने वाला एक व्यक्ति है देश में 12 क्रोड नोजवान दिरोजगार हैं इसमें से कोई अडानी अमबानी का बेटा नहीं बलकि हमारा और आपका बेटा है उन्होंने कहा कि अगर अडानी और अमबानी का करजा माफ हो सकता है तो देवरिया के किसानों का करजा माफ क्यों नहीं हो सकता एक तरब भाजपा है एक तरब कांगरेस है लेकिन पहली बार हिंदुस्तान में यह हुआ है कि यह चुनाव किसी भाजपा या कांगरेस के बीच में नहीं है ये चुनाव भाटपा के खिलाप हिंदुस्तान का नोजवान लड़ने वाला है हिंदुस्तान का किसान ये चुनाव लड़ने वाला है और जो पिछड़ा दलीत गरीद जिस पर अतिया चार भारती जन्ता पार्टी ने किया है वो लोग 2019 चुनाओ भारती जंदा पार्टी के सामने लड़ने वाला है 2014 में आप सब लोगों ने गुजराज मोडल देखके नरेंद्रमोदी को वोट किया था गुजराज मोडल के अंदर आप ने हम्दाबाद सुरत और बड़ोजरा की सिवा कुछ नहीं देखा था को देश का प्रदान मंत्री बना दिया और यहां से कराज मिस्रा को आपने चुनाओ जिता दिया था